Welcome back everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 144 है, टेस्ट सीरीज UPPSC RO/ARO के लिए चल रही है और Playlist इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 144 या जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के मिश्रित प्रश्नों पर और हिस्ट्री के प्रश्न इसमें ज़्यादा होंगे। तो पहला प्रश्न है, मगध का कौन सा सम्राट सर्वक्षत्रांतक के नाम से जाना जाता है? बिंदुसार, अजातशत्रु, बिंबिसार या महापद्मनंद? जो नंद वंश का संस्थापक है वही अपरोप परशुराम या सर्वक्षत्रांतक के नाम से जाना जाता है। सर्वक्षत्रांतक यानी सर्वहारी, ठीक है, ओमनीवोरस, और ये है ऑप्शन नंबर डी। देखिए, मगध पर शिशुनाग वंश के पश्चात नंद वंश का वर्चस्व स्थापित हुआ। नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद्मनंद, और इसको उग्रसेन भी कहा जाता है। और पुराणों में महापद्मनंद को अपरोप परशुराम और सर्वक्षत्रांतक यानी ओमनीवोरस कहा गया है। क्वेश्चन नंबर टू पर अजय, निम्नलिखित में से किस परिवार ने सबसे पहले अकबर के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? राठौर, सिसोदिया, कछवाहा, चौहान। इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है, एसएससी ने भी कई बार किया है, रेलवे के एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है और RO/ARO में भी पहले पूछा गया है ये प्रश्न, और इसका उत्तर है कछवाहा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए, मुगल बादशाह अकबर द्वारा तैयार की गई राजपूत नीति को उसके शासनकाल का मुख्य आकर्षण माना जाता है। इस नीति के अनुसरण में अकबर ने राजपूत शासकों के साथ वैवाहिक गठबंधन में प्रवेश किया और आमेर के शासक राजपूत कछवाहा वंशीय भारमल अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाले पहले राजपूत शासक थे। वह पहले राजपूत शासक थे जिन्होंने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की थी और अकबर ने भारमल, ठीक है, भारमल की पुत्री हरकाबाई से विवाह किया था, ठीक है, इन्हीं की पुत्री थी वो। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप Full Test Series प्राप्त कर सकते हैं। RO/ARO और यूपीपीसीएस 2024 के लिए जो बैच चल रहा है उसकी भी। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, निम्नलिखित मध्ययुगीन शासकों में से कौन एक उच्च शिक्षित था? कौन था? Sher Shah Suri, option number B. देखिए, इन शासकों में शेरशाह सूरी एक उच्च शिक्षित शासक था। शेरशाह सूरी ने जौनपुर में औपचारिक शिक्षा प्राप्त की थी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है जौनपुर यूपी के एग्जाम के लिए, कई बार सवाल बने इससे, ठीक है, हिस्ट्री को रिलेट करते हुए, जो उस समय उच्च शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र था जौनपुर।
क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है यहाँ पर, कौन सा इसमें करेक्ट होगा? सामूगढ़ का युद्ध 1540 ईस्वी में हुआ था, कन्नौज का युद्ध सोलह में हुआ था। कन्नौज या विलग्राम एक ही बात है। देखिए, कन्नौज का युद्ध 1540 में हुआ था, सामूगढ़ का सोलह में हुआ था। दोनों के दोनों इनकरेक्ट है ये, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर है, डी है इसका आंसर। तो जो सामूगढ़ का युद्ध है वो सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को मुगल बादशाह शाहजहां के पुत्रों दारा शिकोह, औरंगज़ेब और मुराद बख्श की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ा गया। कन्नौज के युद्ध की बात करें तो 1540 में हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच लड़ा गया और इस युद्ध को विलग्राम का युद्ध भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे शिवाजी ने और जयसिंह ने, तो बी है इसका आंसर। देखिए, सोलह सौ पैंसठ में औरंगज़ेब ने राजा जयसिंह के नेतृत्व में विशाल सेना जो है शिवाजी का दमन करने के लिए भेजी और पुरंदर की जो संधि है वो जून सोलह सौ पैंसठ में मुगल सेनापति जयसिंह और शिवाजी के मध्य हुई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को अकबर ने 500 बीघा जमीन दी थी? किस सिख गुरु को अकबर ने 500 बीघा जमीन दी थी? रामदास को दी थी। चौथे गुरु थे रामदास सिख गुरुओं के, और मुगल बादशाह अकबर ने उन्हें 500 बीघा भूमि जो है दान दी, जिसमें एक प्राकृतिक तालाब भी था। रामदास और उनकी पत्नी बीबी भानी को अकबर द्वारा प्रदान की गई भूमि पर अमृतसर शहर बना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस स्थान पर एक प्रसिद्ध सिख गुरुद्वारा अवस्थित है? रूपकुंड, हेमकुंड, ताराकुंड, ब्रह्मकुंड। हेमकुंड, ठीक है, उत्तराखंड में है ये। हेमकुंड जो है वो उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में है और इसी स्थान पर जो है प्रसिद्ध गुरुद्वारा अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। औरंगज़ेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व निम्नलिखित में से किसके हाथों में था? संभाजी, ताराबाई, जीजाबाई, बालाजी विश्वनाथ भट्ट। किसके हाथों में था? ताराबाई के। देखिए, राजा राम की मृत्यु के बाद उनकी पत्नी, उनकी विधवा पत्नी ताराबाई ने अपने चार वर्षीय पुत्र को शिवाजी द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठाया और मुगलों से स्वतंत्रता संघर्ष जारी रखा। औरंगज़ेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व ताराबाई के हाथों में था।
इन्वायरमेंट इकोलॉजी का यह प्रश्न है, क्योटो समझौता कब प्रभावी हुआ? ठीक है, प्रभावी की बात पूछ रहा है तो ये प्रभावी हुआ वर्ष 2005 में। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। देखिए, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में क्योटो, जापान में जलवायु परिवर्तन पर एक संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन हुआ, जिसमें ग्लोबल वार्मिंग का सामना करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौता हुआ और यह समझौता वर्ष 2005 में प्रभावी हुआ। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश के प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना की गई है? कहाँ की गई है? गाजियाबाद में। तो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद जिले में देश का प्रथम पुलिस संग्रहालय स्थापित किया गया है, देश का, न केवल यूपी। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा बताइए? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय या फिर इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ या लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ? कौन सा है? एलिमिनेट करें, चलिए लखनऊ को हटा देते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय। चौधरी चरण सिंह को भी हटा दीजिए। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय या, या फिर इलाहाबाद विश्वविद्यालय, इलाहाबाद यानी वर्तमान का प्रयागराज। इसका आंसर डी है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद। देखिए, उत्तर प्रदेश में जो सबसे पुराना विश्वविद्यालय है वो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ सतासी में और यह वर्तमान के प्रयागराज में स्थित है। और काशी हिंदू विश्वविद्यालय की बात करें तो यानी बी एच यू वाराणसी की स्थापना वो उन्नीस सौ सोलह की है। तो पहला तो इलाहाबाद ही हो गया। काष्ठ नक्काशी घरेलू उद्योग के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर प्रसिद्ध है? मुरादाबाद तो पीतल नगरी है, ठीक है, सहारनपुर है, बी है इसका आंसर। देखिए, उत्तर प्रदेश का सहारनपुर नगर जो है वो काष्ठ नक्काशी घरेलू उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इसे कैपिटल ऑफ वुड क्राफ्ट के नाम से भी जाना जाता है। और उत्तर प्रदेश में काष्ठ नक्काशी के उत्पादन का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग सहारनपुर से उत्पादित होता है। उत्तर प्रदेश में लेदर टेक्नोलॉजी जो पार्क है ना, वो निम्नलिखित में से कहाँ पर अवस्थित है? लेदर टेक्नोलॉजी पार्क यूपी में कहाँ पर है? यह है उन्नाव में, ठीक है। लेदर टेक्नोलॉजी पार्क वंथर उन्नाव में स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर जी, उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? अगर यूपी पीसीएस से आरओ का कंपैरिजन करें तो आरओ में जो है उत्तर प्रदेश की संस्कृति से अधिक प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन यूपी पीसीएस में नहीं पूछे जाते। एक या दो प्रश्न बनता है, लेकिन आरओ में बनेगा। जनगणना से ही बनेंगे चार से पाँच प्रश्न और उत्तर प्रदेश की संस्कृति से ही बनेंगे, ठीक है। उत्तर प्रदेश की नदियाँ, झीलें, पर्वत, पठार, लोक नृत्य, महत्वपूर्ण वहाँ के व्यक्ति, जनजातियाँ, तो उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? भोटिया तो उत्तराखंड की है तो इसको तो हटा दीजिए, टोडा तमिलनाडु की है। थारू जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है। देखिए, थारू जनजाति जो है हिंदू धर्म को मानती है। थारू लोग हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाते हैं और यह दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। आल्हा एक लोकप्रिय संगीत किस क्षेत्र का है? यूपी में। यह है बुंदेलखंड का। देखिए, आल्हा बुंदेलखंड क्षेत्र की प्रसिद्ध वीर रस कथा है और इस वीर रस कथा में महोबा के वीर भाइयों आल्हा और उदल की वीरता का वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं, इनमें से कौन कौन है? Rock phosphate, dolomite, limestone dolomite, तांबा ग्रेफाइट, इनमें से कोई नहीं। इसका answer option number B, limestone और डोलोमाइट। देखिए, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले जो प्रमुख खनिज है वो लाइमस्टोन है और डोलोमाइट है और खनिज संसाधन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश एक निर्धन राज्य है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता किस धर्म की है? जनगणना के आंकड़े वही हैं दो हज़ार ग्यारह, ठीक है, इक्कीस की तो हुई नहीं अभी तक। तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता, धर्म आधारित साक्षरता पे प्रश्न आ गया, तो किसकी है? सबसे कम है मुस्लिम धर्म की यूपी में और सर्वाधिक साक्षरता है जैन धर्म में। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में जो सबसे सर्वाधिक साक्षरता वाला धर्म है वो जैन धर्म है, तिरानवे दशमलव दो प्रतिशत साक्षरता, और सबसे कम मुस्लिम धर्म की है सैंतालीस दशमलव एट प्रतिशत साक्षरता, आठ प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर एटीन पर अजय, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस धर्म में सर्वाधिक लिंगानुपात है? सर्वाधिक लिंगानुपात किसमें है? देखिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी, ईसाई धर्म। तो सर्वाधिक लिंगानुपात ईसाई धर्म में है, एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ इकसठ महिलाएँ हैं और सबसे कम है सिख धर्म में, एक हज़ार पुरुषों पर मात्र आठ सौ सतहत्तर ही महिलाएँ हैं। उत्तर प्रदेश का जो औसत लिंगानुपात है या कुल लिंगानुपात है वो नौ सौ बारह है और भारत का भी याद कर लो नौ सौ तैंतालीस। दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच में उत्तर प्रदेश के लिंगानुपात में वृद्धि कितने अंक की हुई? चौदह अंकों की हुई है। तो इसमें से चौदह घटा दो तो दो हज़ार एक का आ जाएगा। इंपॉर्टेंट है सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले उत्तर प्रदेश के, तो तीनों ही याद रखिएगा। पहला जौनपुर ऑप्शन में नहीं आएगा तो आजमगढ़, और ये भी नहीं होगा तो देवरिया। पहले वाले को बहुत कम रखता है, अधिकतर फोकस करता है एग्जामिनर दूसरे और तीसरे पर।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर अजय उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन से दो जिले न्यूनतम लिंगानुपात और सर्वाधिक दंश के वृद्धि को दर्शाते हैं? जौनपुर तो सर्वाधिक लिंगानुपात हो गया, सर्वाधिक सेक्स रेशियो, लेकिन सबसे कम सेक्स रेशियो कौन सा है? न्यूनतम लिंगानुपात। तो जौनपुर को तो हटा ही दीजिए, वैसे भी सर्वाधिक है उसमें तो। गौतम बुद्ध नगर में न्यूनतम लिंगानुपात है और जो सर्वाधिक दंश के वृद्धि हुई है वो इसी में ही हुई है, गौतम बुद्ध नगर में ही। तो गौतम बुद्ध नगर और गौतम बुद्ध नगर, ये सी वाला स्टेटमेंट सही होगा। तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का जो लिंगानुपात वाले, सर्वाधिक लिंगानुपात वाले तीन जिलों की बात करें तो जौनपुर, जौनपुर के बाद आजमगढ़, देवरिया सबसे कम लिंगानुपात, गौतम बुद्ध नगर अगर ये ऑप्शन में नहीं होगा तो हमीरपुर और बागपत, और तीसरे स्थान पर हैं तीन कानपुर नगर, बांदा, मथुरा। तो शुरू के दो तो याद रखिएगा, जौनपुर सबसे अधिक, उसके बाद आजमगढ़, सबसे कम गौतम बुद्ध नगर, हमीरपुर, बागपत, और सर्वाधिक दंश के वृद्धि हुई है गौतम बुद्ध नगर में, जिसका लिंगानुपात सबसे कम है, और गौतम बुद्ध नगर के बाद हुई है गाजियाबाद में, उसके बाद श्रावस्ती में हुई है। न्यूनतम दंश के वृद्धि जो हुई है वो कानपुर नगर में हुई है, उसके बाद हमीरपुर में और फिर बागपत में। तो सर्वाधिक दंश के वृद्धि गौतम बुद्ध नगर, न्यूनतम दंश के वृद्धि कानपुर नगर, सर्वाधिक न्यूनतम लिंगानुपात सर्वाधिक जौनपुर में, न्यूनतम गौतम बुद्ध नगर में। प्रश्न क्या था? सर्वाधिक सॉरी न्यूनतम लिंगानुपात गौतम बुद्ध नगर और सर्वाधिक दंश के वृद्धि गौतम बुद्ध नगर, इसलिए आंसर था सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित अनुसूचित जाति का प्रतिशत है, प्रतिशत पूछ रहा है कितना है? एस टी एस सी आबादी परसेंटेज में बीस दशमलव सात प्रतिशत, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना है? बीस दशमलव सात प्रतिशत। और भारत में यानी देश में जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जिला कौन सा है? यही है उत्तर प्रदेश, ठीक है, सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या उत्तर प्रदेश में। और एक प्रश्न और पूछ लेता है कि देश में जनसंख्या की प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला, तो परसेंटेज के हिसाब से वो पंजाब है, ठीक है, और कुल पॉपुलेशन की बात करें तो वो उत्तर प्रदेश में है सब सबसे ज़्यादा, ठीक है, ये पूछा जाता है। पंजाब को भी पूछा है कई बार, प्रतिशतता के आधार पर पंजाब में ऐसी आबादी सबसे ज़्यादा और जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, इन सभी की प्रैक्टिस आप एक से दो बार कर सकते हो। इस इनका फुल टेस्ट पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो आप, ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके, पेड Telegram ग्रुप से जुड़कर। तो प्रैक्टिस करते रहेगा हर दिन। धन्यवाद।